तो दोस्तों, एक तरफ जहां पे Ukraine और रशिया के बीच में टेंशन बढ़ रहा है, तो वहीं पे दूसरे तरफ Ukraine और Turkey दिन ब दिन एक दूसरे के करीब आ रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक अब Turkey के द्वारा Ukraine को Drone बेचने के बाद Turkey और Ukraine के बीच में और एक महत्वपूर्ण डील हुआ है, जिसके तहत अब Ukraine और Turkey मिलके Drone प्रोडक्शन को एक्सपैंड करेगा। बेसिकली ये डील तब हस्ताक्षर हुआ जब गुरुवार के दिन Turkey और Ukraine के बीच में ऐतिहासिक free trade agreement के ऊपर हस्ताक्षर हुआ। बताया जा रहा है कि free trade agreement के ऊपर हस्ताक्षर होने के बाद ही अब दोनों देशों को मौका मिला है कि अब डिफेंस प्रोडक्शन को भी एक्सपैंड कर सके और मिलके डिफेंस इक्विपमेंटों का प्रोडक्शन भी कर सके। दोस्तों, इस तरीके के free trade agreement के ऊपर हस्ताक्षर करने के बाद Turkish president Recep Tayyip Erdoğan और उनके काउंटर पार्ट मतलब Ukraine के प्रेसिडेंट Volodymyr Zelenskyy की तरफ से घोषणा किया गया है कि ये दोनों देशों के बीच में जो ट्रेड के बैरियर्स था उसे अब हटा देगा और दोनों देश अब मिलके अपने जो बायलैटरल ट्रेड है उसे 10 बिलियन डॉलर तक बढ़ा सकेगा। जबकि ये खाली free trade agreement ही उस दिन हस्ताक्षर नहीं हुआ, बल्कि फरवरी तीन के दिन Turkey और Ukraine के बीच में टोटल आठ एग्रीमेंटों के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है। और दोस्तों, Drone के डील इन सभी डीलों में सबसे महत्वपूर्ण है बोल के बताया जा रहा है और इसमें यह भी बताया जा रहा है कि Drone के डीलों के ऊपर हस्ताक्षर होने के बाद अब Turkey अपने aircraft के प्रोडक्शन और aircraft के सेक्टर में रिसर्च को और मजबूत कर पाएगा। साथ ही साथ Bayraktar की पहुंच अब Turkey के बाहर भी अन्य क्षेत्र में हो सकेगा। जबकि Turkish media के द्वारा यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि Turkey एक तरफ जहां पे Ukraine को बड़े मात्रा में Bayraktar TB2 unmanned aerial व्हीकलों का सप्लाई कर चुका है, तो वहीं पे दूसरे तरफ Ukraine Turkey से वॉरशिपों को भी खरीदने को लेके समझौता कर चुका है। जबकि Turkey Ukraine से हेलीकॉप्टरों के इंजनों को हासिल कर रहा है, जिसके मदद से Turkey अपने खुद के इंजनों के डेवलपमेंट का भी सपना देख रहा है और साथ ही साथ नए एक हेलीकॉप्टर के भी डेवलपमेंट का सपना देख रहा है। पर दोस्तों, जिस तरीके से Turkey Ukraine को हथियारों का सप्लाई कर रहा है और जिस तरीके से नए डील के तहत और हथियारों को देने के साथ साथ हथियारों को Ukraine में ही प्रोड्यूस करने का समझौता कर रहा है, तो ये एक तरीके से रशिया के नाराजगी का कारण भी बन सकता है। आपकी जानकारी के लिए यहाँ बता दूं कि रशिया नहीं चाहता है कि Ukraine उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर जाए। इवन रशिया ये भी नहीं चाहता है कि Ukraine यूरोप के देशों के साथ मिलकर रशिया विरोधी कैंप मतलब नेटो में शामिल हो। जबकि दूसरी तरफ Turkey एक नेटो के एक्टिव मेंबर है। इवन Turkey अगर एक्टिव मेंबर है भी तब भी Turkey रशिया के साथ काफी बेहतरीन रिश्ता रखा है और Turkey रशिया से हथियारों को भी परचेस करता है। इस कारण एक तरफ जहां पे Turkey नेटो के देश, यूरोप के यूनियन और अमेरिका से दूर होता जा रहा है, तो वहीं पे Turkey के द्वारा जो दोगला गेम खेला जा रहा है, मतलब एक तरफ रशिया के साथ अच्छा रिलेशन भी और दूसरी तरफ रशिया के कट्टर दुश्मन Ukraine को हथियार को सप्लाई भी करना अब रशिया के आंखों में खटक सकता है। सीरिया के मामले में भी रशिया Turkey के ऊपर काफी अधिक नाराज है और अब Turkey के द्वारा लिया गया अलग अलग तरीके के दोगले डिसीजन एक तरफ जहां पे Turkey को अमेरिका से दूर कर चुका है, तो वहीं पे अब रशिया के जो आखिरी आशा Turkey के सामने बचा हुआ था वो भी धीरे धीरे Erdoğan के इसी डिसीजन की वजह से समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।